ओम श्री साईनाथाय नमः। स्वागत है आप सभी का SAI DIDAR CHANNEL पे। मैं साई अनु एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज मैं आपसे जो कहने वाली हूँ ना, वो आप सुनने को शायद बहुत टाइम से उत्सुक थे, आप लोगों को था कि पता नहीं कब मैं ये बोलूँगी, कब ये अनाउंसमेंट करूँगी। तो आज मैं उस चीज़ को आपके सामने बाबा के आशीर्वाद से कहने जा रही हूँ और बाबा से आशीर्वाद चाहती हूँ कि ये चीज़ जो मैं आज अब कहने जा रही हूँ आप लोगों से, उसको पूरा कर पाऊँ और आप भी पूरा कर पाएँ। ठीक है, तो आइए, ज़्यादा मैं आपको सस्पेंस में नहीं रखती हूँ, मैं आप क्लियर करती हूँ कि आखिर बात क्या है। ठीक है, तो उससे पहले जिन लोगों ने मुझसे पूछा है कि व्लॉग चैनल क्या है, ये बहुत सारे मेरे पास व्हाट्सएप पे मैसेज आया, तो यहाँ पर मैं मेंशन कर देती हूँ, ये चैनल है व्लॉग वाला, आप जाके वहाँ पर देखो हमारी डेली रूटीन क्या होती है। हम यहाँ पे तो बहुत अच्छा है ना, ऐसे आपको डायरेक्ट आ गए, वहाँ पे हमारी जो डेली रूटीन में हम करते हैं या फिर जो हमारी लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं, खुशियाँ आती हैं, आपके साथ शेयर करते हैं। यहाँ पर तो बाबा की बातें ही करते हैं हम, वहाँ पर हम अपने जो मजाक, हँसी मजाक जो भी है ना, अपनी लाइफ का गम खुशी जो भी है, वहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, क्योंकि ज़िंदगी हंसते हंसते कट जाती है, पता नहीं चलता। और अगर जो लोग रोते रहते हैं उनसे कोई बात करने के लिए भी है ना, तो हंसते रहिए हमेशा। हंसी पंजाबी में एक हमने स्टोरी पढ़ी थी कि हंसदियां दे घर वसदे, सो हंसते रहो हमेशा, अपने चेहरे पर एक स्माइल रखो ताकि आने वाला भी आपको कहे हाँ यार बंदा है कोई। ठीक है, तो आइए हम बात करते हैं साईं को जानो साईंकिमानो। आप लोगों को पता लग गया होगा कि मैं कहने क्या वाली हूँ। सो, बहुत से लोगों ने ऐसे लाइक प्रीति मालविया, नमन मेहरा, बहुत से लोगों ने मुझे पूछा इस बारे में प्रतियोगिता कब होने वाली है। तो यस, प्रतियोगिता होने वाली है, लेकिन इस बार की प्रतियोगिता जो होगी वो सबसे अलग होगी, सबसे जुदा होगी, क्योंकि इस बार बाबा ने जो मुझे आ, मेरे मन में जो बात डाली है वो कुछ इस तरीके से है जो मैं अभी आपको क्लियर करने वाली हूँ। इस बार जो प्रतियोगिता होगी, सबसे पहले तो मैं बता दूँ, होली से पहले पहले या फिर होली तक आपके घर में बाबा आ जाएंगे। ठीक है, जो भी जीतेगा होली तक आपको बाबा मिलेंगे, और बाबा किस रूप में मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, वो आपको आने पर ही पता लगेगा। या फिर जब मैं शिरडी जाऊंगी तो मैं आपको दिखाऊंगी कि आपके पास क्या क्या आने वाला है। तो आइए जानते हैं नियम क्या है, कैसे होगी प्रतियोगिता। तो सबसे पहले प्रतियोगिता का पहला नियम ये है कि इस बार प्रतियोगिता का एक ही विजेता होगा। क्वेश्चन भी एक होगा, विजेता भी एक ही होगा, पर विजेता वो होगा जिसका जो आंसर होगा वो बिल्कुल सही होगा। और इस बार जो मैं क्वेश्चन डालूंगी उसका जो जवाब होगा थोड़ा लेंथी होगा, बड़ा होगा, आपको लिखने में भी समय लगेगा।
इसलिए जल्दबाजी बिल्कुल मत करना, तसल्ली से बाबा का नाम लेकर के लिखना। पता नहीं बाबा किसके घर जाने वाले हैं। और आपको तो पता है कि मैं बहुत सोच समझ कर आपको जो भी देती हूँ या फिर बाबा की तरफ से जो भी आपको आता है वो बहुत ही सोच समझ के बहुत ही अच्छा सा एक तोहफा आएगा आपके पास। और जो भी आएगा वो बाबा से रिलेटेड ही होगा, सामान थोड़ा सा ज़्यादा होगा और एक ही एक ही को जो जाएगा, ठीक है। <laughs> आप लोग ये मत बोलना कि तीन चार कर दो हर मंथ, या फिर जब भी मैं बाबा की मेरे बाबा ने मुझे कहा कि ये करना है तो फिर मेरे मन में जब भी आएगा तो मैं एक ही डेवोटी को जो जीतेगा उसको बाबा की तरफ से, बाबा की तरफ से जो भी उपहार होगा, गिफ्ट्स होंगे वो जाएंगे। और वो क्या होंगे ये तो आपको मैं शिरडी जाके बताऊंगी। तो ये आपकी प्रतियोगिता जो है वो मैं आपको उसको क्लियर कर देती हूँ। या तो शिरडी में होगी, मैं शिरडी में भी कर सकती हूँ, मेरे आ, मन में बाबा बैठे हैं, इन पर इन पर ही सब आ, छोड़ती हूँ कि अगर इन्होंने बोला तो मैं शिरडी में कर सकती हूँ प्रतियोगिता, और अगर नहीं शिरडी में मैं कर पाई, वैसे मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं शिरडी में ही करूँ, और शिरडी में नहीं कर पाई तो जैसे ही मैं घर पहुँचती हूँ उसी दिन आपकी प्रतियोगिता होगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है इसके लिए, अच्छे से साइंस सचरित्र का अध्ययन कीजिए, पढ़िए और उसको ध्यान में रखिए। देने को तो ऐसे बहुत से, मतलब अगर मैं चाहूँ तो आ, नाम लेके किसी का भी दे सकती हूँ, क्योंकि हम कई बार क्या करते हैं, बाबा के लिए भी कुछ करते हैं तो लालच मन में होता है कि बाबा ये करेंगे तो हम ये करेंगे। लालच से नहीं, प्यार से करना है, ठीक है। लालच मन में नहीं होना चाहिए, क्योंकि जिसके मन में लालच होगा उसके साथ चमत्कार नहीं होते। चमत्कार उसी के साथ होते हैं जिनको बाबा पर विश्वास होता है। तो हमें क्या करना है, हमें, मुझे सब्सक्राइबर्स नहीं, बाबा के दीवाने चाहिए, ठीक है, जो बाबा के प्यार में हो, जिनको दुनिया की नहीं बाबा की परवाह हो कि आखिर बाबा क्या चाहते हैं। हम दुनिया को, अरे वो मुझे देखिए पता नहीं क्या कहेगा। कई कई बार पता क्या होता है, हम जब बाहर रेस्टोरेंट में बैठ के खाते हैं तो हम जब आ, मेरी तो आदत है कि मैं जब भी कुछ लेती हूँ, कुछ भी खाती हूँ तो पहले मैं ऐसे करती हूँ थोड़ी देर तक और फिर खाती हूँ उसको, है ना। लेकिन आ, अब हम कहते हैं यार वो मुझे देख रहा है मैं ऐसे नहीं करूँ, तो वो शर्म नहीं होनी चाहिए। अपने भगवान के लिए जो शर्म करता है वो अच्छी बात नहीं है। इसलिए बाबा के दीवाने चाहिए हमें, और पूरी दुनिया को बना देना है साईं के दीवाने, ठीक है। <laughs> तो बाबा ऐसे ही हम सब पर रहम करते रहें, दया करते रहें। आपको पढ़ना है श्री साईं सच्चरित्र, जिनके पास नहीं है आप पीडीएफ से पढ़ सकते हैं। बाकी हम कोशिश कर रहे हैं हर घर तक पहुंचाने की, तो मुझे आशीर्वाद दो कि मेरी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स आती हैं उनको मैं काट काट के काट काट के आगे बढ़ती जाऊं। तो <laughs> ऐसा हो भी रहा है आप लोगों के आशीर्वाद से, आपकी दुआओं से मुझे बहुत फ़र्क पड़ता है, ठीक है। तो जिन्होंने मेरी मम्मा के लिए इतनी सारी दुआएं दी हैं, सबसे पहले तो उनका तहे दिल से शुक्रिया। Thank you so much everyone. अगर आप नहीं होते तो शायद मैं नहीं संभल पाती, ठीक है। आप लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है, बहुत बहुत बहुत, ठीक है। और नए परिवार के सदस्यों को, पुराने परिवार के सदस्यों, दोनों को मेरा तहे दिल से शुक्रिया, ठीक है। अब जुट जाओ किस चीज़ में, साइंस सचरित्र पढ़ने में। आपका तोहफा जैसे ही मैं शिरडी पहुंच जाती हूँ आपको ज़रूर दिखाऊंगी कि मैं आखिर आ, क्या आपको घर में देने वाली हूँ या फिर मैं क्या, बाबा आपके घर में किस रूप में आना चाहते हैं और क्या क्या आ रहा है आपके घर में, ज़रूर मैं बताने की कोशिश करूँगी, ठीक है? और अपनी तरफ से उम्मीद करूँगी कुछ अच्छा ही हो, जिसको पाकर आप भी धन्य हो जाएं और मैं देकर धन्य हो जाऊं और बाबा आकर सबकी ज़िंदगियों में खुशियां भर दें, ठीक है? तो रेडी रहिए, तैयारी कीजिए बाबा को बुलाने की और साईं सच्चरित्र को दिल से पढ़िए। जिनके पास नहीं आएंगे ना वो भी पढ़िए, क्योंकि पता नहीं कब आपका मौका आ जाए, पता नहीं कब आपका नंबर आ जाए, क्या पता आप ही हो सकते हैं उनमें से एक, ठीक है? क्वेश्चन मैं पूछूंगी, जवाब आपको बिल्कुल क्लियरली देना है, हड़बड़ाना नहीं है, आराम से लिखना है और सही लिखना है, क्योंकि ऐसा नहीं है फर्स्ट कमेंट को ही हम देंगे, जिसका कमेंट सही होगा, बिल्कुल अच्छा होगा, उसको देंगे। एक एक वर्ड की ध्यान में रखा जाएगा, एक एक वर्ड को, ठीक है? तो एक एक शब्द, आपके पास बहुत टाइम है, ठीक है? मैं फोर्थ मार्च को शिरडी पहुंच, फाइव को शिरडी पहुंच जाऊंगी, उसके बाद छः सात आठ कभी भी हो सकता है, ठीक है? तो तैयारी रखिए, ठीक है? बाबा ज़रूर अच्छा करेंगे, जो होगा अच्छा ही होगा। तो ये बाबा ने मेरे दिल में लाई बात और मैंने आपसे शेयर कर दी। तो बने रहिए चैनल पे, देखते रहिए चैनल को, और बाबा आने हैं उनका इंतज़ार कीजिए। तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए। ओम साई राम, जय साई राम। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, सबके लिए दुआ कीजिए, चाहे कोई आपका अपना हो या नहीं हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है? जय साई राम, साई शुभ रात्रि।